सभी व्यूअर्स को मेरा हृदय से प्रणाम। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मेरा नाम है लवकुश मिश्रा और मैं आपको SST पढ़ाता हूं। तो आइए बिना समय को बर्बाद किए हुए अपने आज के टॉपिक को समझते हैं। आज का हमारा टॉपिक है cbse के सैंपल पेपर का सॉल्यूशन कैसे किया जाए। अब बात आती है कि अलग अलग किताबों में अलग अलग तरीके के आंसर्स दिए होते हैं, लेकिन मैं हमेशा आपको यही बात बोलता हूं कि आप अपना पूरा का पूरा फोकस एन सी ई आर टी की किताबों पर करिए, क्योंकि पूरे के पूरे ऑल इंडिया में यही एन सी ई आर टी की किताबें ही चलती हैं। और कोई भी अगर आपको लेटेस्ट अपडेट चाहिए हो तो हमारे चैनल पर बने रहिए, क्योंकि हम cbse के सारे लेटेस्ट अपडेट्स को लगभग लगभग कवर करते हैं। इस चैनल पर ही मैंने cbse के सैम्पल पेपर को कैसे डाउनलोड किया जाए उसका पूरा का पूरा वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपको उसको देखना है तो आप जा कर के उसको पहले देख लीजिए, तब ये वाला वीडियो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर हम किस बारे में बात कर रहे हैं। अब लौटते हैं अपने टॉपिक पर कि cbse जैसे कि अपनी वेबसाइट पर एक सैम्पल पेपर दिया है ऑफिशियल, तो उसी वेबसाइट पर cbse के सैम्पल पेपर का सॉल्यूशन भी उपलब्ध है। ये जो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ ये मैंने cbse की ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड किया है। वहाँ पर cbse के द्वारा ऑफिशियल आंसर्स दिए हुए हैं, जिनको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं आपको बेसिक बेसिक एक तरीका बता रहा हूँ कि कैसे सॉल्यूशन को आपको देखना है। इस सॉल्यूशन में अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करिए, उस दिक्कत का हम समाधान करने का प्रयास करेंगे। ये जो सैम्पल पेपर है ये सेक्शंस में डिवाइडेड है और हर सेक्शन के क्वेश्चन के मार्क्स अलग अलग हैं। जैसे पहले क्वेश्चन का एग्जाम्पल ले लीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, what helped in the colonization of Asian and African countries, identify the correct statement from the following options. यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब इन चार में से देखिए आंसर यहाँ पर दिया हुआ है सी, और इसमें यह भी बताया गया है कि पेज कितने नंबर पर है, तिरासी पेज नंबर पर है। यहाँ पर आपके पास आंसर उपलब्ध है। इन चारों ऑप्शंस में से ऑप्शन सी करेक्ट है, जिसमें लिखा है technology, investments and improvement in transport. आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number two. Question number two क्या बोलता है कि which of the following newspaper was started by Bal Gangadhar Tilak. अब यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, चार ऑप्शंस में से कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी सही है। बी क्या है? केसरी। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, look at the picture given below, identify the name of the painter of this painting from the following options. इस इमेज को देख करके इसके पेंटर का नाम बताना है।
अब पेंटर का नाम क्या सही है? आंसर नंबर सी सही है इसमें, राजा रवि वर्मा। अब क्वेश्चन नंबर फोर की बात करेंगे। Arrange the following in chronological order. अब यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इनको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है? Identify the crop with the help of the following information. अब ये इंफॉर्मेशन को पढ़ना है आपको और उसके हिसाब से आपको क्रॉप को पहचानना है। इसका ऑप्शन क्या सही है? इसका ऑप्शन है बी सही। इस तरह से इसमें सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए हुए हैं। सिक्स्थ का आंसर देखिए, सेवेंथ का आंसर देखिए, सबका आंसर दिया हुआ है। आपको इस तरह से इसके आंसर्स देख लेने हैं। और ये सैम्पल पेपर्स आपकी board की प्रिपरेशन करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इनके थ्रू आपको एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा है ये पता चलेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यही हो जाता है कि हमको एग्ज़ाम का बेसिकली पैटर्न तो पता हो कि कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने कितने मार्क्स के आएंगे। इसीलिए ये एक गाइडलाइन के रूप में आपके लिए काम करता है। देखिए हर क्वेश्चन का इसमें आंसर है, कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जिसके आंसर ना हो, और बहुत ही स्टैंडर्ड आंसर है, क्योंकि ये cbse ने खुद जो है अपनी वेबसाइट पर ये सॉल्यूशन डाला है। तो आप इसमें से हेल्प लेकर के अपना इन आंसर्स को पढ़ सकते हैं और इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सारा ही दिखा दे रहा हूँ इसीलिए कि सारे के सारे देखिए आंसर्स इसमें दिए हुए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है आपको। आप इसको आराम से पढ़िए और अच्छे से इन क्वेश्चंस को तैयार कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है कुछ क्वेश्चंस इसी में से एग्जाम्स में आ जाएं आपके board में, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए हर तरह हर क्वेश्चन का इसमें आपका आंसर है। लॉन्ग आंसर्स भी हैं, शॉर्ट आंसर्स भी हैं, वेरी शॉर्ट भी हैं, एमसीक्यूज़ भी हैं। एमसीक्यूज़ को इस बार बिल्कुल भी अनदेखा मत करिएगा, क्योंकि ट्वेंटी क्वेश्चंस इस बार एमसीक्यू रहेंगे आपके पेपर में, तो उनको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। केस बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं इसमें, तो इस तरह से आपको मार्क्स इसमें अच्छे स्कोर करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप अच्छे से पढ़िएगा। हर क्वेश्चन मैं आपको इसलिए दिखा देता हूँ कि इसमें किस तरह से सॉल्यूशंस मौजूद हैं। यहाँ पर ये ख़त्म होता है आपका सैम्पल पेपर का सॉल्यूशन। ये सिक्सटीन पेज का है और ये पूरा का पूरा जो पीडीएफ है ये आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और ये पूरा का पूरा पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पर भी मिल जाएगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप वहां से हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। मैं अपने चैनल पर एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी कराता रहता हूं, रोज़ पोल्स डालता रहता हूं आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग रोज़ मतलब प्रैक्टिस में बने रहें, प्रैक्टिस ना छूटे। क्योंकि जितने ज़्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी गलती की संभावनाएं जो है वो एग्ज़ाम में कम हो जाएंगी।
और फिर एक समय के बाद ऐसा होगा कि आपको एकदम देखे हुए क्वेश्चंस मिलने लग जाएंगे। मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस करने का यही फ़ायदा होता है। उम्मीद करता हूँ कि मैंने जितनी भी बातें आपको इस वीडियो में समझाई हैं वो सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को like करिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। हमारे Telegram channel को ज्वाइन करिए और हमारे साथ कनेक्ट हो जाइए ताकि आप अपने डाउट्स हमसे पूछ सकें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं भगवान जी से हमेशा आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।